तो दोस्तों, साल 2023 शाहरुख खान के लिए ज़बरदस्त रहा, पर सलमान खान की फिल्में कुछ खास कमाल नहीं दिखा सकी। खैर, इस साल दोनों की कोई फिल्म सिनेमाघरों में नहीं आएगी। इस साल दोनों बस तैयारियां करने वाले हैं, लेकिन 2025 बॉलीवुड के लिए भोकाली होगा। सिकंदर और किंग की वापसी हो रही है। फिल्म पर बहुत बड़ा अपडेट आ गया है। बीता साल शाहरुख खान के नाम रहा। तीन फिल्में सिनेमाघरों में आई, पठान, जवान और डंकी। दो फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर एक हज़ार करोड़ का कारोबार किया। डंकी भी खूब छाई रही। उधर सलमान खान की दो पिक्चर रिलीज हुई, किसी का भाई किसी की जान और टाइगर थ्री। दोनों ही फिल्म कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई। इस साल नई शाहरुख खान की कोई फिल्म आएगी, नई सलमान खान की। दो हज़ार चौबीस तैयारी वाला साल होने वाला है। हाल ही में सलमान खान ने अपने करियर की सबसे बड़ी फिल्म का ऐलान किया। सिकंदर अगले साल ईद पर रिलीज होगी, जिसे ए आर मुरुगदास डायरेक्ट कर रहे हैं। शाहरुख खान के खाते में भी कई फिल्में, इसी में से एक किंग है, उसमें उनके साथ बेटी सुहाना खान भी होगी। 2025 के लिए शाहरुख और सलमान खान ने तैयारी शुरू कर दी है। दो भोकाली टाइटल के साथ दो वापसी करने वाले हैं। शुरुआत शाहरुख खान की किंग से करते हैं। फिल्म को सुजॉय घोष डायरेक्ट करने वाले हैं। फिल्म में शाहरुख खान की बेटी सुहाना खान भी नजर आएगी। ये एक रो और रोस्टिक एक्शन थ्रिलर है, जिसमें सुहाना खान डेब्यू करने जा रही है। ऐसा कहा जा रहा है कि फिल्म की कहानी मेंटोर और उसके शिष्य पर बेस्ड होगी, जो तमाम परेशानियों के बावजूद डटकर सामना करती है। फिलहाल फिल्म पर प्री प्रोडक्शन स्टेज पर इसी साल दो हज़ार चौबीस की गर्मियों में फिल्म को फ्लोर पर जाने की बात सामने आ रही है। ये पिंक पिला की रिपोर्ट से पता लगा है। फिलहाल शाहरुख खान के किंग के लिए कास्टिंग चल रही है। मेकर्स फिल्म में ए लिस्टर को लाने की प्लानिंग कर रहे हैं। रिपोर्ट में कहा जा रहा है कि किंग को अगले साल यानी 2025 के दूसरे हाफ में सिनेमाघरों में रिलीज किया जा सकता है। सलमान खान ने ईद के मौके पर अपनी नई फिल्म का टाइटल अनाउंस किया है। फिल्म को ए आर मुरुगदास डायरेक्ट कर रहे हैं, जबकि साजिद नाडियाडवाला प्रोड्यूस कर रहे हैं। अगले साल 2025 ईद पर फिल्म को रिलीज किया कर दिया जाएगा। मई से फिल्म की शूटिंग शुरू होने वाली है। सबसे पहले बारह दिन का एक्शन शेड्यूल किया शूट किया जाएगा। इसके बाद अगस्त में दूसरा शेड्यूल होगा। सलमान खान की सिकंदर एक्शन पेड एंटरटेनर होगी, जिसमें रोमांस, ड्रामा, इमोशन भी होगा। सलमान के रोल और लुक को लेकर प्लानिंग चल रही है। कहा जा रहा है कि सलमान एकदम अलग अंदाज में दिखने वाले हैं, जैसे पहले देखा गया था। फिलहाल प्री प्रोडक्शन पर काम चल रहा है। सिकंदर की टीम भारत, पुर्तगाल और यूरोप के कई हिस्सों में फिल्म की शूटिंग करेगी। फिल्म को 2024 के आखिर तक पूरा करने की कोशिश की जाएगी। फिल्म को ईद पर रिलीज करना है। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है बताओ कमेंट बॉक्स में। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही है। Bye bye.